तो दोस्तो आज क्या हमारा सवाल है how many types of photographies are here मतलब photography कितने types क्यों होती है well photography के बहुत सारे types है लेकिन मैं आपको उन में से कुछ खाक खास types explain करूँगा और साथ मैं आपको example से समझाऊँगा ताकि आप समझ सके So let's start with portrait photography, portrait photography मतलब होता है person या number of persons की photo click करना जो की camera की तरफ देख रहे हैं, तो simple let's see some examples So what is landscape photography, जैसा कि नाम से जाहिर है land यानी जमीन, scap means टुकडा जमीन का वो टुकडा जो बहुत खुबसूरत है उसे frame में capture करना landscape photography कहलाती है अब दोस्तों आपको बता दूँ, landscape photography में आपके सामने वाला पेड, उसके पीछे वाला तालाब, उसके पीछे वाले mountains और उसके पीछे आकास में जो की चान है, सारे focus में आने चाहिए उसके लिए क्या किया जाए, उसके लिए आप aperture को छोटा रखें, ताकि depth of field बद सके, ऐसा ही कुछ tips में आपको तब बताऊंगा, जब landscape photography के लिए में एक individual video बनाऊंगा So, let's see some examples of landscape photography So next, so अगले हमारी photography आती है, wildlife photography, मतलब जैसा कि नाम से जाहिर है, wild यानी जंगली, life यानी चीवन जंगली जानवरों की, उनके natural habitat में photos क्लिक करना, wildlife photography कह लाती है अब आपको बता दूँ कि photography का सबसे challenging और सबसे adventurous टाइप wildlife photography है इसमें photographer को इस particular animal के बाने में सब कुछ पढ़के जाना पड़ता है उसके वेवार, उसके स्वभाव के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए So, let's see next So, अब आती है वो photography जो आपकी प्यारी है, हमारी प्यारी है, हम सब की प्यारी है मतलब wedding photography दोस्तों, शादी कौन नहीं करना चाहता आप मैंसे कुछ तो ऐसे हैं, जो कि 5 सादी अभी कराए तो कर लेंगे जो किए So, wedding photography किसी की भी शादी में photos click करना अभी latest आपने एक सुना होगा, candid photography What is candid photography? subject को बिना pose दिए, natural expressions को click करना, candid photography कर लाती है अब आपको दिखाता हूँ, candid photography क्या होती है जोस्तों बात करते हैं, अगली last but not least, macro photography Macro रहनी उन छोटे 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 तीनी creatures की photo click करना जिन्हें आप नंगी आँकों से ठीक से देख नहीं पाते हैं, जैसे छोटी मकडियां, चीटियां, मच्छ, एक्जेटरा, एक्जेटरा अब आपको बता तूँ कि macro photography के लिए कुछ specific lenses होते हैं, कुछ filters होते हैं, जिन्हें आप लगा के macro photos खीच सकते हैं वैसे आजकल जितने भी smartphones हैं, उनसे macro photos अच्छे कीची जा सकती हैं